दोस्तों, सबसे पहले अगर आप भी हैं क्रिकेट के फैन तो कर लें इस वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि हम लेकर आते हैं आपके लिए क्रिकेट से जुड़ी तमाम दिलचस्प खबरें। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि आईपीएल का तेरहवां सीजन अगले महीने यानी मार्च में खेला जाएगा, जिसका पहला मुकाबला 29 मार्च को मुंबई और चेन्नई के बीच मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेला जाएगा। इस टूर्नामेंट के लीग मुकाबले 29 मार्च से 17 मई तक खेले जाएंगे। वैसे तो आईपीएल की सभी आठ टीमों में एक से बढ़कर एक धुरंधर खिलाड़ी मौजूद हैं, जिसके नाम कई बड़े रिकॉर्ड हैं, मगर इन्हीं धुरंधरों में से तीन ऐसे ताबड़तोड़ धुरंधर भी हैं जिनके नाम कई बड़े और भयंकर रिकॉर्ड हैं। जी हां, बात करें ऑस्ट्रेलियाई टीम के खतरनाक ओपनर बल्लेबाज डेविड वार्नर की, तो डेविड वार्नर ने अभी तक अपने कैरियर में 126 आईपीएल मैच खेले हैं, जिसमें उन्होंने 43.17 की शानदार औसत से सबसे ज्यादा 4607 रन बनाए हैं, जिसमें उनके नाम चार शतक और 44 अर्धशतक शामिल हैं। तो वहीं दूसरे नंबर में आते हैं वेस्टइंडीज के खतरनाक खिलाड़ी क्रिस गेल। इन्होंने भी 125 आईपीएल मैच खेले हैं, जिसमें इन्होंने चार हज़ार चार सौ चौरासी रन बनाए हैं। इस दौरान उन्होंने छह शतक और 28 अर्धशतक ठोके हैं। वहीं बात करें तीसरे खिलाड़ी की, तो ये हैं साउथ अफ्रीका के खतरनाक खिलाड़ी एबी डिविलियर। इन्होंने अभी तक एक सौ चौवन आईपीएल मैच खेले हैं, जिसमें इन्होंने 39.95 की शानदार औसत से चार हज़ार तीन सौ पिचानवे रन बनाए हैं, जिसमें इनके नाम तीन शतक और 33 अर्धशतक शामिल हैं। इस तरह से देखा जाए तो इन तीन ही खिलाड़ियों को गेंदबाजी करना किसी भी गेंदबाज के लिए आसान नहीं होता है। दोस्तों, आपकी नज़र में सबसे खतरनाक खिलाड़ी कौन है? हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।